हेलो फ्रेंड्स, Divy kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं मूली के पराठे। मूली ज़्यादातर सब लोग सलाद के रूप में ही उसको यूज़ करते हैं। तो हमने देखिए इसका पराठा बनाया जो कि बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुआ। और ये देखिए हमने तीन चार मूली लिया है, इसको अच्छी तरीके से हम कद्दूकस कर लेंगे, धुलकर कद्दूकस कर लेंगे। और उसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक डालने के बाद पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए इस तरीके से पाँच मिनट बाद हम इसको ऐसे दबाएँगे हाथों से, फिर इसका पानी जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाएगा। फिर इसमें हम अजवाइन डालेंगे और हम डालेंगे मंगरैल और हरी धनिया और हरी मिर्च डालकर अच्छी तरीके से मिला लेंगे। फिर हम आटा जो हमारा जैसे हम रोटियों के लिए आटा तैयार करते हैं वैसे ही हमने आटा तैयार कर लिया था। अब हम रोटियों की तरह ही बेल लेंगे। हम दो रोटियाँ बनाएँगे, फिर उसके बाद आपको हम मिश्रण भर के दिखाते हैं किस तरीके से हम तैयार करेंगे पराठा। ये देखिए इस तरीके से हम चारों तरफ़ फैला लेंगे और फिर इसके ऊपर से हम जो एक रोटी और बना के रखे थे उसको डाल के अच्छी तरीके से दबा लेंगे, फिर हल्के हाथों से हम बेल लेंगे। ये देखिए तवा भी गर्म हो चुका है, उस पर डालकर हम पलट लेंगे, फिर हल्का हल्का सा तेल लगाकर हम पराठा सेक लेंगे। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, ये पराठा बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होता है, चाहे आप सब्ज़ी के साथ खाइए, चाहे किसी भी चटनी के साथ, बहुत ही टेस्टी लगता है। ये देखिए हमारा पराठा अच्छी तरीके से सिक गया है और बहुत ही कम टाइम में पराठा रेडी हो जाता है, सिर्फ दस मिनट लगता है आपका पराठा रेडी। ये देखिए हरी चटनी के साथ हम लोग सर्व कर रहे हैं, बहुत ही टेस्टी लग रहा है। तो मिलते हैं Divy kitchen की नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।